क्रमचारी पेंसन की बिरोध में एक पितिसन सुप्रीम कोट में फिर दायर प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री सांसद बिधायक पार्षत सर्पन सभी के पेंसन हो बंद अब बिधायकों सांसदों की खेर नहीं सुप्रीम कोट में एक जन ही तियाची का दायर हुई है इसे आप से प्रतिक को भी आगे भेशने के लिए कहे तीन दिनों में पूरे भारत में यह संदेश होना चाहिए भारत में हर नागरी को आवाज उठानी चाहिए 2018 का सुधार अधिनियम सांसदों को पेंसन नहीं मिलने चाहिए क्योंकि राजनीती कोई नौकरी या रुजगार नहीं बलकि एक निह सुल्क सेवा है राजनीती लोक प्रतिनिधितों अधिनियम के तहट एक चुनाव है इसकी पुनर निर्मान कर कोई सेवा निब्रीती नहीं है लेकिन उन्हें फिर से उसी इस्थिती में फिर से चुना जा सकता है बर्तमान में उन्हें पेंसन मिलती है सेवा के पांच साल होने पर इसमें एक और बरी गर्बरी या है कि अगर कोई व्यक्ति पहले पार्षद रहा हो फिर विधायक बन जाए और फिर सांसद बन जाए तो उसे एक नहीं बलकि तीन तीन पेंसने मिलती है यह देश के नागरीकों के साथ बहुत बढ़ा बिश्वास घात है जो तुरंत बंध होना चाहिए केंद्रिये वेतन आयों के साथ संसन सदश्यों शांसदों का वेतन भता संसोधित किया जाना चाहिए और इनको इंकम टेक्स के दायरे में लाया जाए बर्तमान में वे स्वेम के लिए मतदान करके मनमाने ढंक से अपने वेतन वा भत्ते बढ़ा देते हैं और फिर उस समय सभी दलों के सूर एक हो जाते हैं इसके उल्टा जो ब्यक्ति अपने जीवन काल में 30-40 वर्सों तक सास्किये सेवा कर शेवनी ब्रित होता है उसकी पेंसन बंद कर दिया जाता है सांसदों को अपनी बर्तमान स्वास्त देखवाल प्रनाली त्यागनी चाहिए और भारतिय जन्स्वास्त के समान स्वास्त देखवाल प्रनाली में भाग लेना चाहिए इलाज बिदेश में नहीं भारत में होना चाहिए इनका अगर बिदेश में करवाना है तो अपने खर्च से करवाए अन्य थमर जाए मुप्त छुट रासन बिजली पानी फोन बिल जैसी सभी रियायत समाप्त होनी चाहिए वे नकिवल ऐसी बहुत सी रियायते प्राप्त करते हैं बलकि वे नियमित रूप से इसे बढ़ाते भी रहे हैं अपराधी निताओं को चुनाव लड़ने से रोका जाए संदिग्न ब्यक्तियों के सांट डंडित रिकोर्ड अपराधिक आरोप अडरेट संकल पतीत या बर्तमान को सांसद से प्रतिबंधित किया जाना चाहिए कारियले में राजनिताओं के कारण होने वाले बीतिये हानी उनके परिवारों नमांकित ब्यक्तियों संपतियों से वसूल की जानी चाहिए सांसदों को भी समाने भारतियों लोगों पर लागो सभी कानुनों का समान रुप से पालन करना चाहिए नागरीकों द्वारा LPG गैस सबसीडी का कोई समरपन नहीं जब तक सांसदों और विधायकों को उपलब्ध सबसीडी संसद कैंटीन में सबसीडी वाले भोजन सहित अनेर रियायते वापस नहीं ले ली जाती संसद में सिवा करना एक सम्मान है लूट पार्ट के लिए एक अकर्शक करियर नहीं फ्री रेल और हवाई जहाज की यात्रा सुबधा बंध हो आम आदमी क्यों उठा इनकी मौज मस्ती का खर्च यदि प्रतेक व्यक्ति कम से कम 20 लोगों से संपर करता है तो पूरे भारत में अधिकान स्लोगों तक यह संदेश प्राप्त करने में किवल तीन दिन लगेंगे क्या आपको नहीं लगता कि यह मुद्धा उठाने का सही समय है यदि आप उप्यूक्त से सहमत है तो इसे फॉर्वर्ड करे यदि नहीं तो बस हटाए आप मेरे 20 प्लस में से एक है किरप्याई से जारी रखे धन्यबाद जैहिंद बंदे मातरम